नमस्ते दोस्तों, मैं कल्याणी आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube चैनल पर। आज हम बनाएँगे कच्चे कद्दू की पकौड़े। सबसे पहले हम कच्चा कद्दू लेंगे और इसे हम काटेंगे। देखिए, बहुत बढ़िया कद्दू है। किनारे किनारे के भाग हम इस तरीके से निकाल देंगे। कद्दू को काटेंगे। कद्दू का बीज का भाग निकाल देना है। ये सब्जी बनाते समय इस्तेमाल कर लें या वैसे भी पसंद हो तब, ना पसंद हो तो कोई बात ही नहीं है। इसी तरीके से बीज का भाग हम निकाल लेंगे कद्दू से। देखिए, इसी तरीके से निकाल लेंगे। कद्दू की हम पतली पतली स्लाइस काट लेंगे। इस तरीके से काट लेंगे हम। देखिए, ना बहुत मोटा है ना बहुत पतला है। इसी तरीके से सभी कद्दू को हम देखिए काट लिए हैं। अब हम धनिया काटेंगे, हरी धनिया। बारीक काटेंगे हरी धनिया को। अब हम काटेंगे हरी मिर्च। पकौड़ी में सब हम काट के डालेंगे। वैसे आप लोग को अगर जो पाउडर मिर्ची डालनी हो या कुटी हुई मिर्च डालनी हो तो डाल सकते हैं, जैसे आप लोग को पसंद हो। अब हम चूल्हा जलाएंगे। देखिए चूल्हे में आग पकड़ लिया है। आग जल गया है। अब हम रखेंगे चूल्हे पे कढ़ाई। एक बाउल लेंगे हम। बाउल में हम डालेंगे बेसन। बेसन को हम बाउल में डालकर अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट।
थोड़ी सी हल्दी, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी अजवाइन, इसे हम रगड़ कर डालेंगे। अच्छी खुशबू आती है और हाजमा भी सही रखता है अजवाइन। कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, कटी हुई धनिया डालेंगे। अब थोड़ा सा डालेंगे हम पानी, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे मिलाएँगे हम। अच्छे से हम बेसन का घोल तैयार कर लेंगे। कढ़ाई गरम हो गया है, कढ़ाई में डालेंगे हम तेल। किसी भी चीज़ की पकौड़ी बनाइए तो सरसों तेल में बनाइए तो स्वादिष्ट बनता है। बाकी रिफाइंड तो अलग बात है, किसी भी तेल में आप लोग बना सकते हैं, रिफाइंड में बनाइए या या घी में बनाइए, लेकिन सरसों तेल का बात ही अलग रहता है, चटपटा सा स्वाद आता है। तो इसलिए हम सरसों तेल में पकौड़ी बना रहे हैं। अब हम स्लाइस को डाल लेंगे बेसन के घोल में। देखिए कढ़ाई में तेल गरम हो गया है। अब हम इस तरीके से बेसन का घोल लगाकर स्लाइस में और कढ़ाई में डाल देंगे। देखिए बहुत अच्छे से पकौड़ी बन रहा है। कच्चे कद्दू की पकौड़ी बहुत स्वादिष्ट होता है। आप लोग ट्राई करके देखिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। बहुत अच्छे से बन जा रहा है, बगैर मेहनत का पकौड़ी तैयार हो रहा है। बनाने में बहुत अच्छा लगता है। जिस तरह बनाने में अच्छा लगता है उस तरह खाने में भी अच्छा लगता है, खास करके इस मौसम में। देखिए अच्छे से पकौड़े बन रहे हैं। अच्छे से पकौड़े पक चुके हैं। अब इसे हम तेल से बाहर निकाल लेंगे प्लेट में। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं पकौड़े। इसी तरीके से हम दूसरा घान भी पकौड़ी तैयार करेंगे।
बहुत जल्दी पक जाता है कद्दू क्योंकि कच्चा होता है। देखिए अच्छे से पलट दे रहे हैं। दोनों तरफ़ बढ़िया से पकाएँगे पकौड़े को। चूल्हे पे तो और आसान होता है बनाना। बहुत अच्छा स्वाद आता है चूल्हे पर बनाने पर। इसे हम अच्छे से चला चला कर पकाएँगे। देखिए, इसे भी हम निकाल ले रहे हैं प्लेट में। पकौड़े तैयार हैं। इसी तरीके से आप लोग भी पकौड़े बनाइए कद्दू के और कमेंट ज़रूर करिएगा आप लोग कि पकौड़े कैसे बने हैं। ये पकौड़े देखिए आप लोगों के लिए मैंने बना दिया। आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे पकौड़े बने हुए हैं।
अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। इसी तरह मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते, धन्यवाद।